नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ हाल ही में आप सबको पता होगा कि G7 Summit हुआ है यूनाइटेड किंगडम में। भारत ने भी यहाँ पे पार्टिसिपेट किया, चाहे हमारे पीएम वहाँ पे फिजिकली नहीं गए मगर वर्चुअली इंडिया ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया। अब इस चीज़ को लेकर China काफ़ी हद तक वैसे ही नाराज़ है। उन्होंने हाल ही में ये भी कहा कि G7 जैसे ग्रुप बहुत छोटे ग्रुप हैं, हमें इससे कोई इम्पैक्ट पड़ता नहीं है। मगर अब China की जो इनसिक्योरिटी है ये इनके एक बहुत ही ऑफेंसिव cartoon में दिखी है। ये cartoon बाय the way दुनिया भर में डिस्कस किया जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने यहाँ पर इंडिया की डेथ्स को मॉक किया है। इंडिया में आज के समय में आपको ये बता दूं कि COVID19 pandemic की वजह से 3,80,000 से भी ऊपर मौतें हो चुकी हैं। तो भारत का जो पेंडेमिक क्राइसिस है इसका कैसे मजाक उड़ाया है, उसके अलावा बाकी G7 countries को भी जरा मॉक किया है। ये देखकर दुनिया भी काफ़ी हद तक शॉक्ड है कि ये लोग किस टाइप का ह्यूमर एंजॉय करते हैं। यहाँ पे आप देखोगे अमेरिकन मीडिया भी यहाँ पर कह रहा है कि Chinese Communist Party linked paper highlights political cartoon mocking Christianity. जी हाँ, इनके cartoon में इन्होंने क्रिश्चियनिटी जो रिलीजन है इसका भी मजाक उड़ाया है, भारत की जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स है इसका भी मजाक उड़ाया है, और भारत में जो COVID19 की डेथ्स हुई हैं इसका भी मजाक उड़ाया है। और इस पे कई आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे आज के समय याहू न्यूज़ पे, उसके अलावा ऑस्ट्रेलियन मीडिया में। तो सबसे पहले जानते हैं कि इनका कॉन्ट्रोवर्शियल cartoon है क्या और यहाँ पे इन्होंने बताया क्या है। और हाँ, बाय the way जो ये cartoon है ये सबसे पहले फेमस किया global times ने, उसके बाद आज के समय पूरे China में आज के समय ये cartoon वायरल हो चुका है। लोग इसको एक्सटेंसिवली शेयर कर रहे हैं सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पे। अब यहाँ पे आप कहोगे कि क्रिश्चियनिटी का मजाक China ने यहाँ पे कैसे उड़ाया। देखो, पहली बात तो यहाँ पे आप नोटिस कर पाओगे ये एक आइकॉनिक पेंटिंग है। अगर आप कभी सर्च करोगे most famous paintings in the world तो टॉप 5 में डेफिनेटली इसका नाम आएगा। इस पेंटिंग का नाम है the last supper. The last supper मतलब कि आखिरी बार मिलके जब खाना खाया गया था। यहाँ पे आप देखोगे ये जीसस क्राइस्ट हैं और आसपास इनके फॉलोअर्स हैं। अब क्रिश्चियनिटी में मान्यता यह है कि लास्ट सफ़र के कुछ ही दिनों बाद जीसस क्राइस्ट की क्रूसिफिक्शन हुई थी। ये देखो, क्रिश्चियनिटी का आपको पता होगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, चाहे कोई कैथोलिक हो या फिर प्रोटेस्टेंट हो, does not matter. Jesus Christ की जो क्रूसिफिक्शन हुई थी इसकी आपको रिस्पेक्ट ऑलमोस्ट हर सेक्ट में मिलेगी इन क्रिश्चियनिटी। तो इसका यहाँ पे मजाक उड़ाना, China ने यहाँ पे क्या किया है कि ये पेंटिंग लिया, बाय the way ये पेंटिंग पेंट करी थी लियोनार्डो डाविंची ने। इन्होंने सेम यहाँ पर पेंटिंग ली और यहाँ पर जीसस क्राइस्ट को रिप्लेस कर दिया अमेरिका से। यहाँ पे आप देखोगे जो ये देश है यहाँ पर ये G7 देश हैं, उसके अलावा अलग से इंडिया को भी बहुत ही गंदे तरीके से इन्होंने यहाँ पे मॉक किया है। ऊपर देखोगे यहाँ पे क्रॉस बनाया हुआ है, यहाँ पर यूएसए बैठा है और नीचे यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि यूएसए के सामने रखा है एक टॉयलेट पेपर और टॉयलेट पेपर से ये लोग कन्वर्ट करके छाप रहे हैं डॉलर्स। यहाँ पर ये लोग मॉक कर रहे हैं यूएसए को कि जो भी इनकी आज के समय करेंसी है इसकी कोई वैल्यू नहीं है, ये बस लगातार छापते जा रहे हैं और ये पैसा फिर बाकी के जो G7 मेंबर है ये एंजॉय कर रहे हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे ये यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, कैंगरू बना रखा है, ये चुपचाप यूएसए के जो छपे हुए डॉलर्स हैं इसको चुपचाप अपने बैग में डाल रहा है। फिर बाकी कंट्रीज यहाँ पे आपको देखेगी, मगर सबसे पहले मैं चाहता हूँ आप इंडिया को देखें। इन्होंने इंडिया के पेंडेमिक का बहुत ही भद्दा मजाक उड़ाया है। अगर मैं जूम इन करूं इंडिया के सेक्शन में तो यहाँ पर इंडिया को इन्होंने रिप्रेजेंट किया है एक हाथी से, और इंडिया को यहाँ पे दिखाया कि ड्रिप चढ़ी हुई है, और ड्रिप भी दो टाइप की है, एक जगह दिखाया है काउ यूरिन। और global times यहाँ पे ओपनली मॉक कर रहा है इंडियंस को कि इंडिया में डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि काउ यूरिन थेरेप्यूटिक है, तो इसलिए यहाँ पे काउ यूरिन की जो है ये ड्रिप चढ़ी हुई है, और जो दूसरी ड्रिप है ये है गंगा के पानी की। Now Ganga river Hindu religion में कितनी सेक्रेड है, कितनी होली है, ये आप सबको पता है। उसके अलावा नीचे यहाँ पे आप देखोगे ऑक्सीजन की कमी हाल ही में हुई थी इंडिया में, कई लोग ऑक्सीजन की कमी से मारे गए थे। ये भी रिपोर्ट आई थी कि China से कुछ कंसाइनमेंट थी ऑक्सीजन की, ये इन्होंने डिले कर दी थी, इसको भी यहाँ पे इन्होंने मॉक किया है। इंडिया के साथ में यहाँ पे ऑक्सीजन का एक सिलेंडर लगा रखा है। फिर उसके अलावा आप देखोगे बाकी सब जो यहाँ पे मेंबर हैं उनके पास एक सीट है, या तो वो खड़े हैं या बैठे हैं। इंडिया को यहाँ पर बिठा रखा है ज़मीन पर, क्योंकि ये लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि इंडिया G7 का परमानेंट मेंबर तो है नहीं, मगर फिर भी हमेशा इनकी समिट में यहाँ पे पहुंच जाता है। तो देखिए ये बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव है, ये एक ऐसी सोसाइटी ही ये cartoon प्रोड्यूस कर सकती है जिसके अंदर एम्पैथी नाम की कोई चीज़ ना हो, क्योंकि इंडिया एक ऐसा देश है जिसने China की गलती की वजह से बहुत सहा है। हमारे यहाँ लाखों लोगों की यहाँ पर मौत हुई है। China ने अपनी गलती को सुधारने के लिए कोई यहाँ पर बड़े स्टेप्स नहीं लिए, इंडिया की बढ़ चढ़ के कोई मदद नहीं करी किसी भी तरीके से, और अब यहाँ पे जो खराब हालत है, जो यहाँ पे लोग मरे हैं, उनको इस तरीके से मॉक कर रहे हैं। बाकी कंट्रीज को भी इन्होंने यहाँ पे मॉक किया है। अब जापान को देखो, यहाँ पे ये लोग बता रहे हैं कि ये एक डॉग है, और यहाँ पे ये लोग ये भी कह रहे हैं कि इसे बेसिकली एक हिंट ये दे रहे हैं कि जापान ऑलमोस्ट एक डॉगी है यूएसए का, कि यूएस जो भी कहता है कि चलो अब ये करो ऐसे करना है, जापान एक डॉगी की तरह जो भी इनके इंस्ट्रक्शंस है फॉलो करता है। उसके अलावा जो यहाँ पे पानी जापान परोस रहा है ये रेडियो एक्टिव पानी है। ये क्यों? हाल ही में आपको पता होगा एक कॉन्ट्रोवर्सी हुई थी कि जापान ने यह कहा है कि फुकुशिमा डिजास्टर के बाद जो इनके पास कंटेमिनेटेड पानी है, जो रेडियो एक्टिव पानी है, इसको ये रिलीज कर देंगे पैसिफिक ओशन में। China ने इसका विरोध किया था, तो यहाँ पे उसी को ये मॉक कर रहे हैं। अब यहाँ पे आप सोच कर देखो, फुकुशिमा डिजास्टर में जापान का बहुत लॉस हुआ था, कई लोग बीमार हुए, कई लोग मारे गए, उसका इस तरीके से भद्दा मजाक उड़ाना। और फिर यहाँ पे आप देखोगे इंडिया के साथ साथ इन्होंने फ्रांस का भी मजाक उड़ाया है। फ्रांस आपको पता होगा एक ऐसा देश है जिसने हाल ही में ये कहा है कि China के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया के समर्थन में फ्रांस खड़ा रहेगा। जब गलवान वैली इंसिडेंट हुआ था तब भी फ्रांस ने यहाँ पे ये कहा कि हम इंडिया के साथ खड़े हैं, मगर इन्होंने यहाँ पर यह दिखाया कि फ्रांस एक मुर्गा सा है, रियलिटी में जब एक्शन की बारी आती है तब ये लोग कुछ करते नहीं है। ना इंडिया का तो मुझे पता नहीं, यहाँ पे मीडिया शायद इसको कवर करे ना, मगर अमेरिका में जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है इस पूरे cartoon से काफ़ी ऑफेंडेड है। कई क्रिश्चियन ग्रुप्स वहाँ पे ये कह रहे हैं कि वो चाइनीज़ गवर्नमेंट में केस भी करेंगे, प्रोटेस्ट भी करेंगे। यहाँ पे आप देखोगे लिखा है कि पॉलिटिकल cartoon मॉकिंग क्रिश्चियनिटी। तो सिंस यूएसए प्रिडोमिनेटली एक क्रिश्चियन मेजॉरिटी कंट्री है, यूएस हो सकता है कि ये इशू चाइनीज एम्बेसडर के साथ भी उठाए कि आपका जो सरकारी मीडिया है ये रिलीजन के बारे में ये सब क्यों कह रहा है। बाकी यूएसए तो खैर थोड़ा बहुत इस पर बोलेगा भी, इंडिया ओवरऑल काफ़ी हद तक चुप है अमेरिका से। मेरी ही ये वीडियो यहाँ पर आएगी, उसके अलावा हो सकता है कुछ और लोग एक वीडियो यहाँ पे प्रोड्यूस कर ले, मगर ओवरऑल मीडिया इस इशू पर बिल्कुल चुप है। मगर फाइनली यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा कि महात्मा गांधी जी की एक कोट याद रखिएगा कि जब आपके अगेंस्ट कोई खड़ा हो, पहले तो आपको वो इग्नोर करेगा, पहले तो वो कहेगा कि आप हो ही नहीं, आपका कोई वजूद ही नहीं है, उसके बाद वो आप पे हंसना शुरू करेंगे, उसके बाद वो आपसे लड़ेंगे और इवेंचुअली आपकी जीत होगी। तो अभी के लिए हम यहाँ पे सेकंड स्टेज पर हैं। डेफिनेटली China इस बात को लेकर काफ़ी नर्वस होगा कि इंडिया इन द फ्यूचर अगर G7 का पार्ट बन जाता है, G7 का एक्सपेंशन होता है, वहाँ पे इंडिया को ऐड कर देते हैं, China डेफिनेटली इस बात से काफ़ी नर्वस होगा। क्वाड को लेकर ये काफ़ी नर्वस हैं। तो इस टाइप के भद्दे cartoon यहाँ से बिल्कुल आएंगे इन द फ्यूचर. उसमें ये लोग रिलीजन को भी मॉक करेंगे, लोगों की जो मौत हुई है तीन लाख अस्सी हज़ार लोगों की जो मौत है इसको भी मॉक करेंगे, कंट्रीज़ की जो ट्रेजेडी है इसको भी मॉक करेंगे, सिंपली अपने लोगों को ये बताने के लिए कि Chinese Communist Party is in control, डरने की कोई बात नहीं है। और हाँ, फाइनली मैं ऐड कर दूं कि हज़ारों स्टूडेंट्स ऑलरेडी मेरी फ्री टेस्ट सीरीज़ में एनरोल कर चुके हैं, आप भी एनरोल कर सकते हैं। करंट अफेयर्स को फॉलो करने का बेस्ट तरीका है, सिंपली यहाँ पे जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे लिंक होगा World Affairs 3.0 UPSC CSE, link पे क्लिक कर लो। अगर आप मोबाइल फ़ोन पे हैं तो पहले Unacademy की ऐप डाउनलोड कर लो, रजिस्टर कर लो यहाँ पे, और फिर यहाँ पे क्लिक करना। ये जो टेस्ट सीरीज़ है पूरे करंट अफेयर्स का प्रॉपर रिवीजन आपको कराएगी। मैंने क्वेश्चंस खुद प्रिपेयर किए हैं तो क्वालिटी क्वेश्चंस की काफ़ी बढ़िया है। प्रॉपर तरीके से यूपीएससी प्रीलिम्स की फ्री ऑफ कॉस्ट आप प्रिपरेशन कर सकते हैं while sitting at your home. बस यहाँ पे क्लिक कर लेना एनरोल पर, कोड अगर आपसे मांगे कोड डाल देना PD10 और आप यहाँ पे हो जाओगे एनरोल। अपने आप जैसे ही यहाँ पे नया टेस्ट आएगा आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाएगी और आप टेस्ट अटेम्प्ट कर पाएंगे। टेस्ट हिंदी लैंग्वेज में भी होगा, इंग्लिश लैंग्वेज में भी होगा और इसका प्रॉपर रिजल्ट थ्रू ईमेल आपको आएगा ताकि आप इवेल्युएट कर पाओ कि आप कहाँ पे सही थे, कहाँ पे गलत थे और कैसे आपको इंप्रूवमेंट करनी है। So enroll in the World Affairs 3.0 UPSC series today. इससे World Affairs चैनल को भी सपोर्ट मिलता है और आपकी भी तैयारी होगी। और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.